नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे Hindi YouTube channel HighAndHigh Education में स्वागत है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं आज के इस टॉपिक पर जो मैथ के ट्रिक से जुड़ी हुई है और आज का टॉपिक है साधारण ब्याज के ट्रिक्स। जी हाँ, साधारण ब्याज से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं और उनमें से कई सारे ट्रिकी होते हैं और उसके ट्रिक्स को आप अगर जानते हैं तो आप इजी वे में एक या दो सेकंड में उसको हल कर सकते हैं और बाकी पेपर्स के लिए आप अपना समय बचा सकते हैं। तो आइए चलते हैं कि आज के इस टॉपिक में हमने दो ट्रिक्स को रखा है और उस ट्रिक्स को आप जान जाएंगे तो इस प्रकार के सवाल को आप इजी वे में हल कर सकते हैं। तो आइए पहला ट्रिक्स देखते हैं और ये टाइप वन प्रकार का है और उस ट्रिक्स के लिए आपको कुछ सवाल को उदाहरण के रूप में लेना पड़ेगा। वह सवाल है आपका कि कोई राशि कितने वर्षों में पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चार गुनी हो जाएगी। कोई राशि मान लीजिए एक्स वाई जेड कुछ भी है, वह कितने वर्षों में पाँच प्रतिशत ब्याज की दर से चार गुनी हो जाएगी। तो दोस्तों बेसिक मेथड से बनाने में आप बनाए होंगे और काफ़ी सारे समय आपको लगे होंगे। यहाँ पर आपको बेसिक मेथड से नहीं, हम आपको ट्रिक के माध्यम से बता रहे हैं और आज का ये ट्रिक है आपका और इस ट्रिक को आप याद कर ले, आप कभी नहीं भूलेंगे इसको। ट्रिक है आपका एक्स गुनी माइनस वन बट्टे दर या वर्ष गुने एक सौ। यहाँ दर या वर्ष दोनों चीज़ इसलिए दिया गया है कि अगर आपको दर ज्ञात करना होगा तो यहाँ पर वर्ष लिखना है, अगर वर्ष ज्ञात करना रहेगा तो यहाँ पर आपको दर लिखना है। और इस प्रकार आप इसको इजी वे में हल कर सकते हैं। एक्स गुनी का मतलब आपका हो गया कि कितना गुना हो रहा है, तो चार गुना हो रहा है तो चार माइनस एक बट्टे आपको क्या निकालना, क्या दिया हुआ है तो दर दिया हुआ है और आपको वर्ष निकालना है, तो दर आप लिख दे नीचे में पाँच गुने एक सौ, इसको काट दे बीस, आपका आंसर आ गया तीन गुने बीस इक्वल टू साठ। साठ वर्ष में वह आपका चार गुनी हो जाएगी। कितनी गुनी हो जाएगी? चार गुनी हो जाएगी। आप इजी वे में निकाल सकते हैं। आइए दूसरा सवाल देखते हैं इसी टाइप से जुड़ी। इसमें आपको समय निकालना था, दूसरे सवाल में आपको दर निकालना है। सवाल आपको कह रहा है कि कोई राशि पंद्रह वर्षों में तिगुनी हो जाती है, पंद्रह वर्षों में तिगुनी हो जाती है तो उसका वार्षिक दर कितना है। सेम वही ट्रिक आपको लगाना है। ट्रिक ऊपर में आपको लिखा हुआ है, कुछ नहीं करना है। आप क्या करें, तिगुनी हो रही है तो तीन माइनस एक कर दे, बट्टा में आप यहाँ पर समय दिया हुआ है, समय लिख ले, गुने एक सौ कर दे, काट दे, कट गया आपका आ गया बीस गुने दो बट्टा तीन, चालीस बटा तीन, या आपका हो गया इतना प्रतिशत, तेरह पूर्णांक वन बाय थ्री परसेंट आपका इसका ब्याज दर होगा। तो इस टाइप के जो भी सवाल होगा कि कितना गुनी हो जाएगा, बारह गुनी कब हो जाएगा, सोलह गुनी कब हो जाएगा, इस टाइप के जो भी सवाल होंगे आपको सिर्फ और सिर्फ इसी ट्रिक के माध्यम से उसका हल आप कर सकते हैं। आइए देखते हैं टाइप टू प्रकार के सवाल को। टाइप टू प्रकार के सवाल यहाँ दिया हुआ है कि कोई धनराशि छः वर्षों में स्वयं की दोगुनी हो जाती है। इसमें दो कंडीशन दिया रहता है कि कोई धनराशि छः वर्षों में स्वयं की दोगुनी हो जाती है तो कितने वर्षों में स्वयं की बारह गुनी हो जाएगी। दो कंडीशन यहाँ पर दिया हुआ है, कुछ नहीं करना है, ट्रिक वैसे ही लगाना है कि आप देख रहे हैं छः वर्षों में दोगुनी हो जाती है तो दो माइनस एक बट्टा छः गुने एक सौ इक्वल टू सेम कंडीशन है, कारण इसका जो है आपका दर सेम टू सेम है, इसलिए बारह गुनी हो रही है तो बारह माइनस एक बट्टा यहाँ पर आपका हो जाएगा एक्स नहीं दिया हुआ है अभी गुने एक सौ। इसको आप करते हैं तो ये आपका हो जाएगा एक सौ बट्टा छः इक्वल टू ग्यारह सौ बट्टा एक्स। इस प्रकार से आप निकालते हैं तो आपका आ जाता है एक्स इक्वल टू ग्यारह सौ गुने सिक्स बट्टा एक सौ। काट दें, कट गया, एक्स इक्वल टू आपका आ गया सिक्सटी सिक्स। तो कितने वर्षों में, तो आपका आंसर आया कि छियासठ वर्षों में उसका स्वयं का बारह गुना हो जाएगा। कितने वर्षों में हो जाएगा, बारह, छियासठ वर्षों में वह स्वयं का बारह गुना हो जाएगा। आइए आप दूसरा सवाल देखते हैं इसी से रिलेटेड। उसमें आपका समय निकालना था और इसमें आपको लगभग दर निकालना होगा कि कोई धनराशि एक नियत समय में दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चार गुनी हो जाती है तो कितने प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से उसी समय में छः गुनी हो जाएगी। तो सेम वही ट्रिक लगाना है, कुछ नहीं करना है। सबसे पहले देखना है कि दस प्रतिशत में कितनी गुनी हो रही है, चार गुनी, तो चार माइनस एक बट्टा ये वाला दस गुने एक सौ इक्वल टू कितनी गुनी हो रही है, छः गुनी, तो छः माइनस एक, समय नहीं दिया हुआ है, दर नहीं दिया हुआ, दर निकालना है, गुने एक सौ। तो कितने प्रतिशत दर के हिसाब से वह छः गुनी हो जाएगी उसी समय में, तो वह निकालना है। आप यहाँ काट दे, ये कट गया, या आपका आ गया तीन गुने दस इक्वल टू इधर आ गया आपका पाँच गुने एक सौ बट्टा एक्स। अब आपका आ गया एक्स इक्वल टू आ गया पाँच गुने एक सौ बट्टा तीन गुने दस, काट दीजिए इसको, पचास बटा तीन या आपका आ गया सोलह पूर्णांक दो बटा तीन। इतने प्रतिशत का अगर दर लगाया जाए तो वह उसी समय में छः गुनी हो जाएगी, जो धन चार गुनी हुई थी वही धन फिर से छः गुनी हो जाएगी। तो दोस्तों कैसा लगा है ट्रिक? यदि ट्रिक अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें। साथ ही हमने बहुत सारे जीके रीजनिंग मैथ्स के ट्रिक्स बनाए हैं, उसे देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को दबाएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।